हेलो फ्रेंड्स मैं मनोज कुमार स्वागत करता हूँ आपका अपनी यूट्यूब चैनल बायलोजी गुरूजी में जैसा कि फ्रेंड्स पता है हम लोग GIC, Lecturer और UP, PGT, TGT की preparation कर रहे हैं और हम लोग अपने target पे हैं GRV, Objective, Geology और Objective Botany को complete करने की एक target पे, एक mission पे तो इसी सीरीज में अगर GIC का Lecturer का सिलेवस है उसका Geology यानि जन्तु विज्ञान का सिलेवस आपने देखा है तो उसमें सबसे लास्ट में 11 पॉइंट पे एक heading दी गई है जिसका नाम है जैब बिकास, मीस, Organisms, Evolution तो इस Evolution की topics हैं, सब topic हैं कई सारे जैसे की जैब बिकास की परकलपना एवं सिधान्त, जीवन की उत्पत्ती, जैब बिकास की सिधान्त, लैमार्क एंड डार्विन, जैब बिकास की साच्छ, नव डार्विनिजम्स, तथा बिकास की synthetic theory, विविदिता और मानब बिकास इन सभी को मैं complete कराने के लिए ये आज का जो है, वो part one है, इसमें हम theories on, origin of life से related, organism से evolution से related, सभी questions को हल करने वाले हैं, ओके, तो जिन हमारे friends ने हमारे previous videos को नहीं देखा हुआ है, तो वो उनको जरूर से जरूर देख लीजिएगा, ओके, कई सारे friends question करते हैं, यूट्यूब पे, है न, कि sir please हमें इसके पूरे video कराइए, तो मैं आपको ऐसी और करता हूँ, कि मैं परड़े कम से कम एक video तो जरूर डालने का प्रयास कर ही रहा हूँ, है न, और किसी किसी दिन आपको दो से तीन video भी मिल जाते हैं, तो मुझसे ज़ादा और ज़ादा free में content कोई भी provide नहीं करा रहा है, और भी कई YouTubers चला रहे हैं, लेकिन उन्होंने इनको paid कर दिया है, मैं आपको free में quality दे रहा हूँ, और free में ही हाल फिलाल में देता रहूँगा, ओके बस आपको इतना ही करना है, कि please अपने इस videos को share जादे से जादे करें, अपने friends को जो biology related GIC lecturer और यूपी अगले target की तरफ और देखिएगा, जादे से जादे subscriber बढ़ाईएगा, comment और share जरूर कीजिएगा, ओके तो यह बहुत ही important topic है, और इससे बहुत छोटी छोटी और simple से question आते हैं, जादे explanation वाला नहीं होता है इसमें, लेकिन फिर भी question तो question है, हमें revision तो करने ही पढ़ेंगे तो देखिएगा, पहला question जो है, वो आज का हो जाता है, अब iogenesis means, अब iogenesis means क्या होता है, अब आपको खुदी देख के यहाँ पे clear हो रहा होगा, कि कितनी वार ये question आ चुका है, BHEU में आ चुका है, CPMT में आ चुका है, केरला में PMT में आ चुका है, PMT 2003, 4, 5, इन सभी ज जाएंगे, इतनी वार रिवाइज कर लेंगे, कि हमें अपने आप वो तयार हो जाएंगे, ओके, तो iogenesis means क्या होता है, spontaneous generation, और इसका B option क्या है, origin of viruses and microbes, option C क्या है, origin of life from living organisms, option D क्या है, origin of life from non-living organisms, ओके, तो देखिएगा, इसका right answer जो है, तो option A हो जाएगा, option A, इसका right answer हो जाएगा, spontaneous generation, ओके, अब iogenesis means होता है, spontaneous generation theory, ओके, बढ़ते हैं हम अपने अगले question की तरफ, question number 2 की अगर हम बात करते हैं, तो देखिएगा, select the wrong pair, इन सभी option में से, आपको pair को जो wrong है, जो correct नहीं है, उसको select करना है, तो fox एक scientist का नाम है, इन्होंने micro sphere, एक concept दिया हुआ था, जो की इन से related है, तो बिल्कुल सही हो जाता है, यह है ना, फिर operon, operon ने एक concept दिया था, जिसका नाम है, proto-biont, क्या नाम दिया था है, इन्होंने, proto-biont, ओके, next scientist ने, halden, तो halden ने एक concept दिया था, hot dilute soap, ओके, और यहां का जो अगला है, वो अगर हम उसको देखते हैं, तो splangeni, इन्होंने, aviogenesis theory दी थी, नहीं भाई, यहीं पर यह mistake है, और यह गलत हो जाता है, यह wrong pair बनता है, क्यों बनता है wrong pair, फिर splangeni ने किया दिया था, देखो भई, aviogenesis की अगर हम बात करें, तो scientist जो थे, वो वैन हेल्मोंट ने इसको दिया हुआ था, वैन हेल्मोंट भी इससे related थे, कही सारे scientist related होते हैं, और जो है, जो splangeni थे, यह biogenesis related थे, किससे related थे, biogenesis थे, तो कहीं ना कहीं, यह concept यहाँ पर mismatch हो जाता है, आगे देख लेते हैं, Francisco Reddy, इन्होंने biogenesis का concept दिया हुआ था, ओके, तो चलो, हम समझ लेते हैं, कि biogenesis का concept जो है, वो तीन scientist ने म पॉस्चर थे, फ्रेंकोई, फ्रेंसिसको Reddy थे, और एक थे splangeni, कौन थे, splangeni, तो biogenesis का concept जो है, वो splangeni, Reddy और Lewis पॉस्चर, इन्होंने मिलकर के दिया हुआ था, आई होप आपको यह question अच्छे से समझ में आ गया होगा, हम बढ़ते हैं, अपने अगले question की तरफ, और व generation theory का idea जो है, हमने अभी आपको उपर ही बताया, कई लोग ऐसा ना समझ लेना, कि सर अभी तो आप Ben Helmont बता रहे थे, अब आयो जाने से इसका, लेकिन यहाँ पे तुझे है कुछ और दिया जा रहा है, बट actual में ऐसा नहीं है, क्योंकि एक theory से कोई एक scientist नहीं जुड़े हो option B, Anaximus, option C, Empedocals, and option D, Anaximander, okay, Anaximander, तो यहाँ पे जो right answer है, वो हो जाएगा आपका, Anaximander, Anaximander ने सबसे पहले spontaneous generation theory का idea जो है, वो उसको propose किया हुआ था, okay, next question की तरफ हम बढ़ते हैं, और next question है, theory of spontaneous generation was given why, spontaneous generation theory देखिए, अभी हमने इसी बात को कहा था, कि spontaneous generation theory को किस ने दिया था, तो आप याद रखोगे, यहाँ पे right answer जो है, हम आपको बता चुके हैं, Van Helmont, कौन हो जाते हैं, Van Helmont ने spontaneous generation theory का concept दिया हुआ था, बाकि की बच्चे जो तीनों option हैं, इनको आप समझ सकते हो कि इनके option की अगर हम बात करनें, तो अभी मैंने आपको बताया, यह related है, बायो जैनेसिस थियोरी से, means ready, posture और splengeny, यह तीनों बायो जैनेसिस से related हैं, और Ben Helmont जो हैं, वो अबायो जैनेसिस थियोरी से related हैं, ओके, बढ़ते हैं, हम अपने अगले question की तरफ, question number 5, believers in spontaneous generation theory, assumed that Actual में इस question में इनोंने कहा हुआ है, कि जो believe करते ते तो जो बिस्वास करते थे, कि spontaneous generation theory की ऊपर, spontaneous generation क् commercially क्या थी, यह अबायो जैनेसिस theory का another name है, किसका another name है, यह अबायो जैनेसिस theory का another name है, spontaneous generation theory, means sothah होने वाली उत्पत्त्ती, अपने आप जो GENERATION जो है, सothah हो यह, कही न कहीं से मिट्टी से अपने आप चुहे बन गई होंगे इस तरह से इनका concept था तो यह condition जो है वो क्या प्रूब करती है तो देखिएगा believers जो ते वो क्या मानते थे organisms always arise from here ऐसा यह नहीं कहा हुआ है organisms could arise only from here ऐसा भी हो सकता है कहा हो and organisms arose from non-living material ऐसा भी हो सकता हो कहा हो या फिर d option है organisms arose only from other similar organisms तो इन में से कौन सा option जो है वो believe करते थे spontaneous generation theory को assume करने वाले में मानने वाले तो इसका right answer जो है वो option c हो जाएगा organisms arose from non-living material होके आई होप आपको clear हो गया होगा यह question next question की तरफ बढ़ते हैं question number six की अगर हम बात करते हैं so which which of the following experiment which of the following experiment suggest that simplest living organisms could not have originated spontaneously from non-living matter इन्होंने कहा हुआ है कि कौनसा ऐसा experiment है जो suggest करता है that simplest living organisms could not जो नहीं evolve हुए होंगे किस से spontaneously यानि non-living matter से तो कौनसा ऐसा है तो देखिएगा option a क्या है microbes did not appear in the stored food okay larvae could appear in decaying organic matter okay microbes appeared from unsterilized organic matter okay option these meat was not spoiled when heated and kept sealer vessels यानि sealed vessels में अगर meat को रखा जाए तो वो spoiled नहीं हो रही थी वो सड़ नहीं रही थी उसमें कोई भी organisms produce नहीं हो रहा था तो यह चारह options जो है मैंने आपको explain किये हैं तो आपके according कौन सा होगा है ना अपना आप assume करते रहिएगा लगाते रहिएगा और आप देखिए मैं इसका right answer बता रहा हूं तो option d जो है वही इसका right answer है अगर meat को spoiled होने से बचाना है तो उसको heat करके और पूरी हम इसमें अगले concept पे swan naked flask experiment was done why इन्होंने कहा है कि जो swan naked flask experiment था वो किस ने दिया था देखो friends actual में यह swan naked flask experiment बहुत ही important है बहुत ज़्यादा important है इसका video और मैं अपने अगले में है ना image अगर आपको इसकी image चाहिए तो मेरा जो group है जो हमने telegram पे बनाया हुआ है इसके description में आपको इसका group मिल जाएगा link मिल जाएगा उसको जरूर join कर लेजिएगा जो इस तरह के होते हैं जिनके mind में question उठते रहते हैं कि आखिरकार स्वान नेक flask क्या रहा होगा तो अगर उन्हें google पे सर्च नहीं वो कर सकते हैं वो सीधा चाहते हैं तो मैं उनके लिए मैंने इसको सुभधा दी हुई है आप मेरे telegram channel पे जुड़े रहिएगा मैं उन जो topic video बना रहा हूँ उनसे related photos भी upload करता रहूँगा तो यहाँ पे देखिएगा स्वान ने इसको फ्लास एक्सपेरिमेंट जो है वो लूइस पॉस्चर ने किया था किस ने किया था लूइस पॉस्चर ने इसको किया हुआ था ओके आई होप आपको राइट आंसर मिल गया होगा next question की तरफ बढ़ते हैं who said that organisms develop from pre-existing organisms ऐसा किस ने कहा था ओके तो यह कहा था एरिस्टोटल ने अलेक्जेंडर ओपेरिन ने लूइस पॉस्चर ने थॉमस हंट मौरगन ने तो यह कहा था लूइस पॉस्चर ने कहा था किस ने कहा था लूइस पॉस्चर ने कहा था ओके देखो अगर हम इस question से मौरगन अब समझे लो जैनेटिक्स की तरह जिस तरह से मैंडल का नाम है उसी तरह से मौरगन का नाम ही वी है मौरगन ने अपने एक्सपेरिमेंट रोसो फिला मेलोनवास्टर जिसका कॉमन नेम फ्रूट फिलाई है उसके उपर अपने रिसर्च की हुई थी ओके तो चलि of life के लिए germ theory of disease के लिए continuity of germ plage के लिए theory of spontaneous generation के लिए तो ये जो थे वो related थे germ theory of disease के लिए किसके लिए related थे ये जर्म theory of disease से related थे Lewis posture ओके now next की अगर हम बात करते हैं तो देखिएगा next question जो है वो question number 11 है और हम आज आते हैं उस पे sorry question number 10 है पिछला जो था वो nine था ओके तो इसको देख लेते हैं और देखेगा तो the idea that life originate from pre-existing life is referred वो कौन सा idea है कि जो ये refer कर रहा थी life जहां से भी आ रही है वो pre-existing से ही आ रही होगी मतलब पहले से कहीं exist कर रही होगी वहीं से तो इसका concept किस ने दिया कौन सी theory में दिया गया था बायो जैनिसिस theory में अबायो जैनिसिस theory में extra terrestrial theory में special creation theory में ओके तो आई तिंक इसका जो है या फिर आप देखिएगा आप भी अपना question जो लगा लिया होगा आपने और इसका right answer जो हो जाता है जो है जो है वो राइट answer हो जाता है बायो जैनिसिस theory का concept जो है वो यहां पे fit वैट रहा है चलो अब बायो जैनिसिस के बारे में और spontaneous generation theory की बारे में हम आपको बताई चुके हैं special creation theory जो थी इसके बारे में कुछ scientist कुछ लोग यह मानते थे जो प्रीष्ट थे थोड़ा से religious से related धरम से उनकी भावनाएं जादा जुड़ी होई थी वो मानते थे कि भगवान कोई ऐसा रहा होगा कोई एक सी supernatural power रही होगी जिसने इसको बनाया हुआ है ओके तो वो special creation theory की अंडर में आ जाती है हम बढ़ते हैं अपने अगले question की तरफ religious लोग थे जो धरम से जुड़े हुए तो जो पूजा पार्ट में जादे विस्वास रखते थे उन्होंने काई कि भाई कोई एक supernatural power होगी और वही ने उसी ने ऐसे जैसे आज हमको दिखाई दे रहे ना पेड़ पौदे जानवर सब ऐसा सीधा सीधा उसी ने बनाया होगा कोई evolution वगेरे नहीं हुआ होगा है ना ये सब उसी ने बनाया है और ये सब उसी के देन है ऐसा भी लोग मानने वाले थे तो इस theory को क्या कहा गया था तो इस theory को कहा गया था अब आयो जैनिसिस theory, sport theory, special creation theory या फिर spontaneous generation theory तो आप समझ गए होगे मैं अभी उपर बता ही चुका ह तो इस theory को कहा गया था, special creation theory, okay means भगवान को ही रहे होंगे, God को ही रहे होंगे, issue machine को ही रहे होंगे, उन्होंने एक supernatural power रही होगी, उन्होंने ऐसे ही लोगों को special create किया होगा, okay बढ़ते हैं हम अपने आज की question number 12 की तरफ है ना, तो देखिएगा, question number 12, who was one of the greatest advocates of theory of special creation, special creation theory को सबसे मानने वाले कौन थे, कौन इसकी advocacy करते थे, मतलब बकालत करते थे, okay तो इसका हो जाएगा, father suraj, कौन हो जाएगे, father suraj इससे related हो जाएगे, friends आप अपने motivated वाले comments जरूर हमें देते रहेगा, subscriber आप लोगों का भरपूर प्यार मुझे मिला है, और subscriber लगातार increase हो अपने work, अपने job से निकाल कर, मैं आपके लिए work करता हूँ, और जितना सरल और simple और अपने daily use करने वाले सब्दों में, मैं आपको convert करके ये video देता हूँ, जिससे आप अपनी GIC lecturer और TGT PGT biology की job को आसानी से gain कर सकें, तो please subscriber जरूर बढ़ाते रहेगा, और अगर आप subscribe कर चुके हैं, तो आपके घर में जितने भी mobile हों, जितने भी लोग हों, please subscriber को increase जरूर करिएगा, नहीं तो मेरा channel वंध होने को आजाएगा, क्योंकि आपको पता है, अगर एक साल के अंदर इसने 1000 subscriber को gain नहीं किया, तो मेरा channel close कर दिया जाएगा, ओके, तो please subscriber जरूर बढ़ाते रहेगा, मैं आपको इतनी जादे useful videos provide कराता रहूँगा, ओके, चलिए, बढ़ते हैं, हम अपने अगले question की तरफ, Cosmo जो एक theory of origin of life was proposed by, अब देखिएगा, सबसे पहले तो यहां पे देखिएगा, एक नया word आया हुआ है, क्या नाम है इसका, Cosmo जो एक theory, origin of life was proposed by, एक किस न प्रपोज की थी, है ना, तो देखिए, Cosmo जो एक theory जो थी, इसको प्रपोज करने वाले जो scientist थे, वो, option A, Lewis Posture, option B, Richter हो जाएंगे, option C, NXC Mander हो जाएंगे, या फिर Charles Darwin हो जाएंगे, कौन हो जाएंगे, Cosmo जो एक theory को प्रपोज करने वाले, तो बिलकुल, अभी तक आपने देखी लिया होगा, अपना टिक कर लिया होगा, Sun 19, 1865 में, scientist थे Richter, कौन scientist थे, Richter, Richter ने इसको प्रपोज किया था, सबसे पहले, 1865 में, ओके, इसके वाद इनको support करने वाले भी एक scientist थे, जिनका नाम था, Arrhenius, Arrhenius, 1908 में उन्होंने इनको support किया था, इसका मतलब क्या है Question पर आते हैं, तो Cosmo जो एक theory का ही दूसरा नाम और आप याद कर लोगे, Cosmo जो एक theory का another name क्या है, Cosmo जो एक theory का another name की अगर हम बात करते हैं, तो इसका another name हो जाता है, Sperm, Sorry, Spore theory, another name क्या हो जाता है, Spore theory, Cosmo जो एक theory का another name हो जाता है, Spore theory, ओके, तो इसमें यह कहा गया था, कह कहीना कहीन किछी दूसरे ग्रह से क्योंकि हमारा जो अर्थ है हमारा जो प्लैनेट है वो मिलकी वे गैलेक्सी में है और इस गैलेक्सी में ऐसी बहुत सारी जो है है ना मिलकी वे हैं बहुत सारी स्टार्स के गुरूप में तो कहीना कहीन दूसरी जगह से इस्पोर आये होंग और उनी के थुरू हमारी अर्थ पे हमारे प्लैनेट पे life originate हुई है ओके तो चलो चार्ल्स डार्विन है ना ओरीजिन ओफ आपको पता है जो हम कह सकते हैं इन्होंने बहुत सारे concept दिये हैं इनने इवोल्यूशन के बारे में natural selection theory इनकी बहुत famous theory है तो इन सब को याद करके रखिएगा है ना चलो बढ़ते हैं अपने अगले question की तरफ the founder of theory of catastrophisms है ना देखिए अब इन्होंने question रेज किया है कि वह कौन से founder थे जिन्होंने catastrophisms theory दी थी तो इसके founder जो थे वह qbier थे कौन थे qbier है ना qbier ने catastrophism देखो c से start होता है catastrophism और c से start होता है qbier तो catastrophism की theory किस ने दीती qbier ने दीती ओके यह याद रखोगे qbier को ही the father of modern paleontology भी कहा जाता है ना जियोर्ज qbier को ही father of modern paleontology भी कहा जाता है ओके चलिए next question की तरफ हम बढ़ते है so the age of big bang is likely to be the order of the age of big bang big bang theory को origin of earth जो earth पे life का origin हुआ है यह big bang theory की देन बोला जाता है एक tremendous amount of explosion हुआ था बहुत ही unimaginable एक explosion हुआ था बिसपोर्ट हुआ था उसी के परणाम सरूप है ना हमारी earth का formation हुआ होगा ऐसा कहा गया था big bang theory के under में तो इसका इन्होंने कहा है likely to be the order of age क्या कब हुआ होगा यह 10 to the power 10 years 10 to the power 10 years before हुआ होगा चलो बढ़ते हैं हम अपने अगले question की तरफ question number 16 को देखते हैं about how long ago was the earth formed कितने समय पहले अर्थ बनी होगी देखो इस universe का actual में ध्यान दीजिएगा ओपर साइद मैंने only earth बोला हुआ है क्योंकि earth का formation का होगा जब पूरा यह universe बन जाएगा मतलब ब्रह्मांड बन जाएगा तो जो बिग वैंग थियोरी है इसका यही कहा गया था कि इससे पूरा universe बनाया पूरा ब्रह्मांड बनाया और उसी ब्रह्मांड के अंदर ही तो बहुत सारी galaxies बनी थी और उनी galaxies के अंदर एक गेलेक्सी है जिसका नाम है milky way galaxy और उसी milky way galaxy में एक solar system है है ना जो कि हमारा solar system कहा जाता है जो कि sun के चारों तरफ जो है बहुत सारे planet जो है वो round करते हुए है ना circle में घूम रहे हैं ओके तो इतना concept था big bang theory का तो इन्होंने कहा है कि earth का form कब हुआ था अर्थ का formation हुआ था 4.6 billion years ago ओके अर्थ का formation कब हुआ था 4.6 billion years ago ओके चलो बढ़ते हैं हम अपने आज के देखो अब यहाँ पे origin of life के देखो आपको याद होगा हमने इसको जब शुरुआत किया था तो देखिए का यह लिखा हुए origin on theories on origin of life यह सभी जो है origin of life से related theories थी थी हुआ है अभी तक और अब जो हम questions raise करने वाले हैं वो हम raise करने वाले हैं एक scientist थे जिनका नाम था Oparan and Halden उनके उपर जो भी questions बनते हैं उनसे related ओकी तो देखिएगा Oparan and Halden जो है वो अपने आप में इनकी theory जो है बहुत ही ज़्यादा famous है इनकी अच्छी सी trick हम बताएं तु मेरा hero गाना सुनाएं ना तो चलो समझो उस hero word से हमें आपके कुछ याद करना चाह रहे हैं आपको तो देखिएगा ह for हो जाते हैं Halden ह for कौन है Halden और O for कौन हो जाते हैं Oparan अब बात यह जाती है Halden कहां के रहने वाले थे तो England के रहने वाले थे और Oparan कहां के रहने रहने वाले थे तो आप hero world से इन तीनों इनको याद कर सकते हो कि Halden जो थे वो England के रहने वाले थे और Oparan कहां के रहने वाले थे रसिया के कई वार ऐसे भी questions आ जाते हैं ओके चलो बढ़ते हैं हम अपने अगले question की तरफ क्या question है पहला question मैं 17 question देखते हैं इस वीडियो का developed यह ऐसी hypothesis किस ने दी थी कि organic molecular के थ्रू ही development हुआ होगा 1920 में तो बिल्कुल अभी हम आपको बता चुके हैं जो कि हमारी heading का नाम ही है Oparan and Halden ओके इन सभी के नाम आप पढ़ लिया करो क्यों क्योंकि actual में यह सभी scientist कहीं ना कहीं किसी ना किसी theory से attached होते हैं अगर आप इनको पढ़ लेते हो तो इनके से related questions होते हैं वो याद करने में हमें आसानी रहती है ओके तो देखिएगा Miller and Eure, Fox and Pauling, Curies and Posture and Oparan and Halden तो इसका right answer मैंने पहले ही टिक कर दिया है क्या है वो Oparan and Halden ओके next question की तरफ हम बढ़ते है The theories which explain the origin of life and is based upon experiment ये experiment के ओपर भी बेस्ट थी तो देखिएगा Oparan and Halden ने theory जरूर दी हुई थी लेकिन इसको prove जो किया था, वो किया था Miller और Eure ने और कौन से experiment के तरू किया था तो ये chemical theory के according किया हुआ था, देखो biogenesis theory किस ने दीती, उपर हम आपको बता चुके हैं अब biogenesis किस ने दीती, ये भी हम आपको बता चुके हैं, catastrophisms theory किस ने दीती, ये उपर repeat हम कर चुके हैं अभी तो बची कौन से, chemical theory, तो life का जो origination हुआ है कही ना कहीं, वो chemical theory के थू ही हुआ होगा बढ़ते हैं, next question की तरफ, the concept of chemical evolution is based on, ये किस के उपर based था chemical evolution का जो concept था, ये किस के उपर based था, इसकी बात इस question में पूची गई है तो देखिएगा, possible origin of life by combination of chemical under suitable environmental condition ये हो गया, option A हो गया, चलो, option B को भी देखते हैं, interaction of water, air and clay under intense heat ना भाई, ये तो नहीं fit बैट रहा है, effect of solar radiation on chemical ना भाई, अकेला solar radiation का कोई effect थोड़ी था chemical के उपर crystallization of chemical, नहीं, chemicals का crystallization होने से कैसे काम चल पाएगा तो इसका जो सबसे accurate answer है, वो है, option A मैं एक बार फिर read करता हूँ इसको, possible origin of life by combination of chemical under suitable environmental condition ओके, चलो, बढ़ते हैं हम अपने अगली question के तरब, question number 20 और question number 20, क्या हो जाता है, chemical theory of origin of life was given by, तो यह किसने दी थी तो यह जो theory दी थी, वो दी थी, theory की बात हो रही है, यहां पे देखो, साप साप लेखा गया है इस बात को ध्यान से समझे न, theory की है, तो यह हो जाएगी, Oparan and Halden ने दी थी, किसने दी थी, Oparan and Halden ने ओके, चलो बढ़ी, अब देखिएगा, question number 21 है, according to Oparan, which one of the following was not, not present in the primitive atmosphere अब यह question कई सारे student का गलत हो जाता है, क्यों, क्योंकि option में जैसे ही वो देखते हैं, oxygen, methane, hydrogen, water vapor तो उन्हें आज की situation याद आ जाती है, उन्हें लगता है, कि भाईया, oxygen की बिना कैसे काम चल पाएगा, oxygen तो बहुत important है और अगर oxygen ही present नहीं होगी, तो फिर life कैसे originate हो सकती है, ना भाई, ऐसा नहीं होता है actual में, सुरुआती condition में, हमारे atmosphere में oxygen नहीं थी, यही इसका right answer है तो oxygen जो थी वो absent थी, बाकि methane, hydrogen और water vapor थी present चलो, इससे related हम आपको एक trick बताते हैं, M, A, H महा करके याद कर सकते हो, महा, M, A, H मतलब methane, ammonia और hydrogen, यह तीन ही gas रही थी और इनका ratio भी कई बार पूचा जाता है, तो देख लो, आप अच्छे से समझे लो ratio क्या था इनका 2, देखो, हम आपको दुबारा लिख रहे हैं, ध्यान देना M, A, H यह तो हमारी जो है, methane, hydrogen और ammonia को याद करने की trick हो गई अब अगर हम बात करते हैं, तो इसका ratio अगर हम कहें, तो 2 ratio 1 ratio 2 मतलब 2 अनपात 1, अनपात 2 इसके form में methane, ammonia और hydrogen सिर्फ 3 ही gases present थी और कोई भी gas present नहीं थी तो उमीद करता हूँ, आज का video आपको बहुत पसंद आया होगा और मैं इस video को, इसके जितने भी part ने जल्दी जल्दी update करने वाला हूँ बस आप मेरी request मानते रहेगा और वो request एक ही है, कि आप subscriber बढ़ाते रहेगा और subscriber बढ़ाते रहेगा प्लस अपने प्यारे प्यारे comments जरूर देते रहेगा like करते रहेगा वीडियो को एक like करने में, एक छोटा सा comment लिखने में कुछ भी नहीं जाता है, जब मैं आपको एक गंटा 30 मिनट, 40 मिनट की वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ वो भी परड़े, तो please इतना जरूर करते रहेगा तब ही मैं motivate होगा, है ना अगर आपको सफलता पानी है, है ना तो आपको मेरे साथ भी रहना होगा और आपको मैं promise करता हूँ बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड कराने वाला हूँ ओके, तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक please सब्सक्राइबर जरूर बढ़ाते रहे हैं आपने अपना कर चुके हैं, तो आपके घर में जितने भी मोबाइल होँ, please उन सबसे सब्सक्राइबर जरूर बढ़ाईएगा, मिलते हैं आगले वीडियो में, नमस्कार